अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? आप देख रहे हैं आईकेट प्रोजेक्ट चैनल। और फाइनली Apple ने iPhone 12 का जो रूमर और फाइनल डिज़ाइन लॉन्च कर दिया हुआ है और रूमर से कंफर्म होते होते ये एक फाइनल डिज़ाइन पहुंच चुका हुआ है जो Apple ने भी सितंबर में लॉन्च करने की हमें फाइनल डेट भी दे दी है, कुछ Prices भी मेंशन कर दिए हैं। एस्टिमेटेड पाकिस्तान में क्या प्राइस होगी मैं वो भी बताऊँगा। आप देखें इंट्रो और इन्जॉय करें हमारी video को। जी तो नाज़रीन, iPhone 12 का जो डिज़ाइन है वो ऑलमोस्ट iPhone 11 जैसा ही है, 11 pro जैसा ही है। और 11 pro में और iPhone 12 में सिर्फ एक कैमरे का फ़र्क, जो भी पिछले दिन रूमर चल रहा था कि उन्होंने कैमरे चार कर दिए हैं, ऐसा कुछ नहीं है। एक सिर्फ उन्होंने एक्स्ट्रा Camera जो आईपैड में डाला था उसे कहते हैं TOF, यानी कि वो एक लेंस होता है जो आपकी 3D pictures को बनाने में उसके लिए बहुत एक मदद करता है। उस iPhone 12 में उन्होंने जैसे ऊपर एक फ्लैश लाइट है, उसी तरह एक नीचे भी उन्होंने एक फ्लैश लाइट ही की तरह सेम टू सेम Camera एक अदर लॉन्च कर दिया हुआ है।
Iphone
सेम टू सेम जो है पाउच भी इसके लगेंगे, उसको सेम टू सेम चार्जर भी लगेगा। और एक रूमर और भी बड़ा मैं आपको क्लियर करता चलूँ कि बहुत ज़्यादा लोग कह रहे हैं कि iPhone 12 का जो है वो चार्जर इन बॉक्स नहीं मिलेगा, और ये काफ़ी हद तक इसकी जो है कंफर्मेशन रिपोर्ट जो है वो 56% तक हो चुकी हुई है, यानी कि 50 प्लस जा चुका हुआ है कि iPhone वाकई ही बॉक्स में जो है चार्जर इस बार नहीं देने वाला। और ये ट्रेंड क्या है और ये क्यों बन रहा है इसका तो हमें आगे जाके ही रूमर्स में पता लगेगा। 12 के डिज़ाइन में उन्होंने उसको ज़्यादा कुछ चेंज नहीं किया, उन्होंने बैक से वैसे ही मैट और एंटी ग्लेयर की तरह उन्होंने स्किन दी है पीछे उसकी, और हार्ड टफेस्ट ग्लास जो अभी तक उसका Apple ने सबसे लॉन्च किया है, सबसे पहले लॉन्च किया है कि ये सबसे टफेस्ट ग्लास है हमारा जो टूटता नहीं है, तो वो अभी तक उसी ग्लास के साथ वो नैनो बेजल्स के साथ उसको लॉन्च कर रहा है और नॉच को काफ़ी हद तक वो छोटा भी कर रहा है। और आप स्क्रीन पे भी इस वक्त देख रहे होंगे iPhone 12 जो है ये इस बार लॉन्चिंग दे रहा है अपने साथ एक पाउच की भी, जैसे कि रिबेल इसका एक पाउच आया था जो अक्सर जो लोग जेल ब्रेक या सीडिया को जानते हैं उसकी एडवर्टाइजमेंट में रिबेल उन्होंने एक जो है पाउच लॉन्च किया था कार्बन फाइबर के जो है मटेरियल के अंदर, उसी मटेरियल के अंदर जो है वो एक लॉन्च किया जा रहा है पाउच भी। ये भी इसके रूमर का एक हिस्सा है, लेकिन ये कंफर्मेशन काफ़ी हद तक हो चुकी हुई है। जैसे मूफी और बेल्किन वगैरह, एंकर वगैरह Apple के लिए एसेसरीज बनाते हैं और Apple ने इस बार डिसाइड किया कि वो ख़ुद भी कोई एसेसरी या पाउच लॉन्च करे, और ये भी वजह हो सकती है कि वो अपने चार्जर को जो है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करके जो है पेश करे, आपको इन the box जो है वो नहीं दे रहा। ये काफ़ी हद तक बात सही भी है।
सबसे मेन
मेन Apple आपको जो बता रहा है वो ये है कि वो इस वक्त स्क्रीन को 60 हर्ट्ज से लेके 120 हर्ट्ज तक, यानी कि उसको तब्दील कर रहा है, 60 टू डायरेक्टली 120 हर्ट्ज पे वो लेके जा रहा है। और लेकिन 120 हर्ट्ज ये वन प्लस और रियलमी और इनके जो अदर मॉडल्स आ चुके हुए हैं अभी तक जो बाज़ार में इन हैं, उस तरह का 120 हर्ट्ज हमें बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि Apple आपको पता पता हर बार की तरह कुछ ना कुछ ऑप्शंस को बंद करके रखता है, रोक के रखता है। तो उसी के साथ जो है ये जो है रिफ़्रेश रेट स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे, रिफ़्रेश रेट का एक ऑप्शन हमें मिलेगा iPhone में। और रिफ़्रेश रेट का मतलब ये नहीं होगा कि आप 90 या 120 हर्ट्ज़ पे इसको आप सेट कर सके अपनी मर्ज़ी से।
और या फिर आप इसको अपनी मर्ज़ी से गेमिंग के अंदर सेट कर सकें, ऐसा कुछ नहीं होगा। लेकिन ये सिर्फ अभी आपको वीडियोस में और उसके अलावा जो है आपका Camera में, ये लाइव में आपको मतलब जहाँ पे कोई गेमिंग आपकी Apple अपनी मर्ज़ी से इसको ऑन करेगा और अपनी मर्ज़ी से इसको ऑफ करेगा। सिर्फ आपको ऑप्शन देना है उसको कि आप हाई जो है रिफ्रेश रेट ऑन करना चाहते हैं कि नहीं चाहते। सिर्फ ये एक आपको 120 हर्ट्ज़ का ऑप्शन मिलेगा। नॉर्मल मेन्यू स्क्रीन में आपको 120 हर्ट्ज़ का ऑप्शन नहीं मिलेगा। लेकिन इसका ये वजह है कि क्यों नहीं मिलेगा, सवाल ये कमेंट्स में ये आता है कि क्यों नहीं मिलेगा। क्यों इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले बहुत देर पहले वन प्लस ने भी हमें जो है, या 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले जो है हमें लॉन्च कर दिया हुआ है, सैमसंग ने भी हमें दे दिया हुआ है। लेकिन 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले उन्होंने जब से दिया है तब से वो उनकी बैटरीज जो हैं वो बहुत ज़्यादा जो है वो कंज्यूम होती हैं, और जब वो 60 हर्ट्ज़ पे उसको नॉर्मली कर लेते हैं तो उनकी बैटरी टाइम बहुत अच्छी हो जाती है। तो इसलिए 90% कस्टमर्स उसको 60 हर्ट्ज़ को यूज़ करते हैं, 90 हर्ट्ज़ को यूज़ नहीं करते। और जो बहुत ज़्यादा गेमिंग मैन है या जो बहुत ज़्यादा गेमिंग करते हैं वो 90 हर्ट्ज़ को यूज़ करते हैं क्योंकि वो बैटरी चार्जर या पावर बैंक को साथ कैरी करते हैं। लेकिन एक रेगुलर कस्टमर जो है वो 90 हर्ट्ज़ डिस्प्ले को पसंद नहीं करता, इसलिए Apple भी इसको बैटरी को जो है ख़ास उस पर नज़र रखते हुए उसने ये ऑप्शन शायद दिए हैं हमें कि लिमिटेड video में और आपकी जो है गेमिंग में या फिर कोई एक आध ऑप्शन होगा कैमरे में तो ये चलेगा, नॉर्मल स्क्रीन पे हमारा 90 हर्ट्ज़ बंद कर देगा, 60 हर्ट्ज़ चलेगा।
Face आईडी की
न्यूज़ आ रही है, Face Id की न्यूज़ ऐसे है कि अभी जो उन्होंने लॉन्च की है उसमें नॉच को उसने काफ़ी हद तक जो है कम से कम बनाने की कोशिश की है और नॉच को कर दिया है wide angle, यानी कि नॉच अगर आपका फ़ोन ऐसे टेबल पे भी पड़ा है तो आपका फ़ोन ऐसे डबल टैप पे अनलॉक हो जाएगा। अभी ये जो मेरा फ़ोन है ये अनलॉक नहीं होता, ये मैं इसको ऐसे करूँगा तो ही अनलॉक होता है। तो उसमें ये है कि आपको जब भी फ़ोन आपके ऐसे टेबल पे पड़ा है तो wide angle पे, यानी कि आपका लिमिटेड एरिया जो Apple देगा वो एरिया में वो फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। उन्होंने ये Face Id में एक नई अपडेट ये आ रही है। Screen resolution जो है वो Apple iPhone 12 की स्क्रीन साइज़ जो है वो 6.7 इंचज़ का होने वाला है और XDR जो Apple का रिकमेंडेड डिस्प्ले है वो आने वाला है। उसके अलावा इसमें जो Screen resolution उन्होंने दी है वो आपको मिलेगी 2788 बाय 1284। थ्री डी टच के साथ हैप्टिक बैक 6 का यूज़ किया जाएगा जो और ज़्यादा प्रीमियम आपको फील देगी और ज़्यादा अच्छा फील कर।
इस वक्त करवाएगी।
रिवर्स चार्जिंग के बारे में बिल्कुल नहीं सोच रहा। Apple ने इस वक्त जो फैसला किया वो ये कि Wireless charging जो है वो 20 वाट्स की वो आपको देगा। 20 वाट्स यानी कि काफ़ी अच्छी चार्जिंग आपको प्रोवाइड कर सकता है। फास्ट चार्जिंग ऑलमोस्ट आपका फ़ोन एक घंटे में या एक घंटा बीस मिनट में ऑलमोस्ट आपका फ़ोन फुल हो जाएगा Wireless charging पे। नॉर्मली अभी जितने भी Wireless चार्जर हैं वो फ़ोन को तीन से साढ़े तीन घंटे में फुल करते हैं।
Apple जो है ये इसको iPhone 12 को Water proof बनाने वाला है और इसके अंदर जो इन्होंने स्पीकर्स के अंदर इजेक्शन भी देनी है, जैसे वॉच के अंदर होती है कि अगर पानी में फ़ोन हो तो आप जब बाहर निकालें तो वो आप उसके अंदर जो म्यूज़िक प्ले करेंगे उसके थ्रू उसका सारा जो है पानी इजेक्ट हो जाएगा बाहर। और इसका जो प्रोसेसर है वो भी 3 नैनोमीटर पे लेके जा रहा है, यानी कि 7 नैनोमीटर से ये भी 3 नैनोमीटर पे चला जाएगा। इसमें हमको ये फ़ायदा होगा कि जो battery है वो कम कंज्यूम करेगा। इसका हार्डवेयर भी पहले जैसे होने वाला, जैसे पहले हार्डवेयर था इसका iPhone 11 pro का, 12 का भी इसी तरह का होगा, लेकिन battery बहुत कम से कम खाएगा। और इनके जो Prices हैं वो मैं आपको भी शो करता हूँ और इसी के साथ आपको बताता हूँ video एंड करते हैं।
और इनकी
जो Prices होने वाली हैं, जो iPhone 12 है वो आपको मिलेगा 699 का 128 जीबी में, और मैक्स जो है वो 799 का 128 जीबी में, और जो इसमें प्रो आने वाला है वो 1099 का आपको मिलेगा। और उसमें जो हाई एंड वेरिएंट है, जो उम्मीद है कि जो 5G होगा वो 512 होगा और वो होएगा 1399 में। तो ये इनके है Prices, एक्सपेक्टेड Prices होते हैं। उसके अलावा जो है इसकी जो है 10 सितंबर को इसका जो है लाइव स्टीव जॉब थिएटर्स के अंदर लाइव शो भी आने वाला है, वो भी इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे, इसी चैनल पे लाइव करेंगे। और उसी के साथ आप कमेंट्स में हमें याद रखिएगा, लाइक में हमें याद रखिएगा। video को एंड करते हैं इसी के साथ। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।